नमस्कार, Apurva's kitchen में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? आज मैं आप लोगों के साथ परवल की एक रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। आज हम बनाएंगे सरसों डालकर परवल की सब्जी। इस सब्जी को बनाने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता है, बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, लेकिन खाने में उतनी ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होती है। जिन्हें परवल खाना पसंद नहीं, वो भी अगर एक बार इस सब्जी को टेस्ट कर लें तो परवल उनकी फेवरेट सब्जी बन जाएगी। ये इतनी टेस्टी बनकर तैयार होती है। घर के ही बेसिक से मसालों के साथ इस रेसिपी को हम बनाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं सरसों डालकर परवल की सब्जी कैसे बनाना है। इसके लिए सबसे पहले परवल को अच्छे से धोकर छील लिया है और इसे चार टुकड़ों में लंबा लंबा काट लेना है। अब एक थाली में कटे हुए इन परवल को डाल दे। एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच नमक डालकर सारे परवल को हम मैरिनेट कर लेंगे। परवल मैरिनेट हो चुके हैं तो इसे साइड में रख ले और अब हम कढ़ाई में सरसों तेल डाल देंगे। तेल गर्म हो जाए तब हम इसमें मैरिनेटेड परवल डालकर मीडियम टू हाई फ्लेम में इन्हें golden brown होने तक फ्राई करेंगे। जब तक परवल फ्राई हो रहा है तब तक हम पीली सरसों और पोस्ता यानी कि खसखस का एक पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बनाने के लिए मैंने दो चम्मच पीली सरसों और चार चम्मच पोस्ता लिया है। आप देख सकती हैं परवल भी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तब हम इन्हें कढ़ाई से निकाल लेंगे और इसी तेल में दो सूखी लाल मिर्च, एक चम्मच काला जीरा, तीन से चार हरे मिर्च और एक मीडियम साइज का टमाटर डाल देना है। इसे एक बार चला ले और कुक करें जब तक कि टमाटर गलना शुरू ना हो जाए। आप देख सकती हैं टमाटर गलना शुरू हो गया है। तब हम इसमें एक चम्मच हल्दी, हाफ चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ी देर तक इन मसालों को भून लेना है जब तक कि इनका कच्चापन ना चला जाए। अब हम इसमें टेस्ट के हिसाब से नमक और एक चम्मच चीनी डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। नमक और चीनी मिला लेने के बाद अब हम इसमें तीन चम्मच लहसुन पेस्ट डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेने के बाद तब तक कुक करेंगे जब तक कि इसका कच्चापन ना चला जाए। लहसुन को भून लेने के बाद अब हम इसमें तैयार पेस्ट डाल देंगे। इस पेस्ट को डालते वक्त फ्लेम को लो रखें और इसे अच्छे से मिक्स कर ले। कुक करें जब तक कि तेल ऊपर तक ना आने लगे। आप देख सकती हैं तेल ऊपर तक आने लगा है। तो ग्राइंडिंग जार में थोड़ा सा पानी लेकर हम तैयार हो रहे इस मसाले में डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें फ्राइड परवल डाल देंगे। परवल डाल देने के बाद फिर से इसे मिक्स करें और तब तक पकाना है जब तक कि परवल अच्छे से कुक ना हो जाए। आप देख सकती हैं तेल ऊपर तक आने लगा है। तो अब हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी डालेंगे। आपको ग्रेवी जितनी पतली चाहिए आप उस हिसाब से पानी घटा या बढ़ा सकती हैं। मैंने यहाँ हाफ ग्लास पानी यूज किया है। पानी डाल देने के बाद अब हम इसमें चार हरी मिर्च डालकर अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। फ्लेम को भी हाई कर देना है। एक उबाल आए तब गैस ऑफ कर देंगे। आप देख सकती हैं उबाल आना शुरू हो गया है। तो अब हम गैस ऑफ कर देंगे और इसे सर्व करेंगे। तैयार है हमारी आज की ये रेसिपी। आपको मेरी आज की ये रेसिपी कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल में नए हैं और वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो बस वीडियो देखकर चले ना जाएं। ऐसे ही इजी टू मेक और टेस्टी रेसिपीज के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसे प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दे ताकि मेरे अपलोड किए हुए हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और अगर आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम में देख रही हैं तो फॉलो ज़रूर कर ले। साथ ही अब आप मुझे व्हाट्सएप चैनल में भी फॉलो कर सकती हैं, तो फॉलो ज़रूर करें। Thank you, thanks for watching.